के साथ मानिय प्यूस गोहिल जी, राज्य सरकार के मंत्री और भारत सरकार के सभी पदादिकारी के साथ साथ राज्य के भी बहुत सारे पदादिकारियों के उपस्थिती में किसान संगठनों के साथ बादचित बहुत गंबिर्धा पुरवक भी और सरकार हमेशा चाहती है कि बादचित के माध्यम से हर किसी समस्या का समाधान हम निकाल सकते हैं बादचित के माध्यम से हमें समाधान निकालना चाहिए इसी उद्देशे के साथ हम यहां पर आए हम स्वयम यहां पर आए पूरे भारेश सरकार के पुतनिधी के रूप में और ऐसे सभी विशयों पर चर्चा किया अधिकांस ऐसे विशय पर जहां हम सहमती तक पहुँचे लेकिन कुछ इस तरह के विशय जिन विशयों को लेकर के हमने यह कहा था कि इसके बहुत सारे ऐसे जुड़े हुए मामले हैं जिस पर हमें एक अस्थाई समाधान के लिए एक कमिटी बनाने की आवसकता है और उसमें हम अपनी सारी बातों को रखे और उसका अस्थाई समाधान ढूंडे अभी भी हम मानते हैं कि किसी भी समस्या का समाधान बातचीत के जरिये हो सकता है हम खुले मन से तयार है और आसान भी थे कि आगे बातचीत में हम इसका समाधान निकालने में हम मानते हैं कि किसान संगठन और ऐसे प्रतिनिधी इसका समाधान मिल करके ढूंडने में यह के जो देज भर के किसान है उनके और जनसामाने के हितों की रख्षा हो यह हमारा उद्देश से है और इस सिलसिले में हम अभी भी आसान भी थे किसान संगठन बाचीत करें इसके अलावे भी बहुत सारे पक्षे हैं जिस पर हम ध्यान रखते हुए आगामी दिनों में समाधा लिए किसान संगठनों के साथ मिल करके जो हमने सुट्र दिया कि कुछ बिंदू पर समिती बना करके इसका समाधान निकालना चाहते हैं अभी भी हम आसानुवित हैं अभी हम वेलकम करते हैं बात्चित करने हैं